दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे नियर का। नियर में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या इसका सपोर्ट जोन है, क्या इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। देखिए, नियर एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है, इसीलिए जब इसमें करेक्शन और डाउनफॉल आता है तो मैं आप लोगों को सुगेस्ट करता हूं कि आप लोग यहां पे अपनी बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि नियर आपको शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म दोनों एंगल से अच्छा रिटर्न दे देगा। तो हमारी बाइंग ऑलरेडी डिप में हो चुकी है, अब हमारे पास अपॉर्चुनिटी है प्रॉफिट बुकिंग का। अगर आपने मेरी वीडियोस को देख के अपनी बाइंग करी है तो अभी आप प्रॉफिट में होंगे, और अगर आपकी अभी तक बाइंग नहीं हुई तो कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल होगा जहां पे आपकी बाइंग होगी, क्या कुछ शॉर्ट टर्म का टारगेट है, क्या कुछ लॉन्ग टर्म का टारगेट है, ये सारी चीजें इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर हम नियर के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको 4.49 के रेंज में देखने को मिलता है, 13.2% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसका हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 3.9 से लेके 4.57 के रेंज में देखने को मिलता है। अच्छी रिकवरी हुई है और ये रिकवरी स्टार्ट हुई है जो कट ऑफ हुआ है एफओएमसी की मीटिंग में इंटरेस्ट रेट का। अगर इसका मार्केट कैप की बात करें तो ये आपको 4 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 536 मिलियन की है। अभी इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम कम है, जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ेगी इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी और उसी के साथ इसका जो प्राइस है वो भी ग्रो करेगा। अगर इसके हम सप्लाई की बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई 1 बिलियन के ऊपर है, टोटल सप्लाई भी 1 बिलियन के ऊपर है, मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में इसकी सप्लाई आती रहेगी। पर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट का मतलब है कि सप्लाई तभी आएगी जब इसका डिमांड बढ़ेगा, जिस वजह से इसके प्राइस में अच्छा आपको पोटेंशियल देखने को मिल सकता है। देखिए, जैसे ही बिटकॉइन में रिकवरी स्टार्ट होती है उसके साथ ही आपको नियर में रिकवरी देखने को मिलती है, मतलब ये डायरेक्टली फॉलो करता है बिटकॉइन को, तो आपको यहाँ करेक्शन मिलता है तो आपकी बाइंग होगी, मार्केट के रिकवरी के साथ ही आपको प्रॉफिट देगा। अब देखिए, अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसके इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं, आप इसके व्हाइट पेपर को रीड कर सकते हैं। इस प्रोजेक्ट को अच्छे से डिटेल में समझने के लिए इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम, डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। देखिए, अगर आप इसको सोशल साइट पे फॉलो करेंगे तो जो भी इनके बड़े इवेंट आने वाले होंगे उसके बारे में आपको पहले अपडेट मिल जाएगा, जिसका फायदा आप उठा सकते हैं यहाँ पे बाइंग करके, या फिर आपको एक सिनेरियो क्लियर होगा कि इस टाइम में इसका इवेंट होने वाला है, मार्केट में रिकवरी होगी। अगर आप और भी रीड आउट करना चाहते हैं तो आपको इसके अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा कि ये प्रूफ ऑफ स्टेक पे वर्क करता है और ये लेयर वन का ब्लॉकचेन बेस्ड प्रोजेक्ट है।
जो कि लॉन्ग टर्म में जब इसकी डिमांड आएगी तब अच्छा रिटर्न देगा आपको। फिलहाल अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो वो लगा था ट्वेंटी डॉलर के ऊपर, जैसे ये 78% के डाउन ट्रेंड पे है। तो देखिए रिकवरी के साथ सबसे पहले हम इसका ब्रेकआउट देंगे और उसके बाद से 30 से 40 डॉलर का आपका सेफर साइड का टारगेट होगा। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं नियर के चार्ट पैटर्न को। तो आप देख सकते हैं पहले हमने नियर का डेली टाइम इंटरवल लिया हुआ है। डेली के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि जो हमारा सपोर्ट है वो भी डिक्रीजिंग साइड में है, जो रेजिस्टेंस है वो भी डिक्रीजिंग साइड में है और प्राइस एक्शन इसी के बिटवीन में मूव हो रहा है। तो इस पैटर्न को, इस मूवमेंट को हम बोलते हैं फॉलिंग चैनल का, और इसमें हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देते हैं। फिर इसी ट्रेंड लाइन वाले रेजिस्टेंस के ऊपर हम एज ए सपोर्ट होल्ड होते हैं, फिर आपको मार्केट में अच्छी रिकवरी देखने को मिलती है और रिकवरी के साथ जो आपका टारगेट है वो मिनिमम होगा 6.4 का। तो अभी देखिए नियर में हमने अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट तो दिया है, पर उसके ऊपर एज सपोर्ट होल्ड नहीं हुए तो आपको मार्केट में अच्छी रिकवरी देखने को नहीं मिलेगी। इसलिए आपने वेट करना है कि आपको कंफर्मेशन मिले, हम इस ट्रेंड लाइन के ऊपर एज सपोर्ट होल्ड हो तब आप फ्रेशर हैं तो अपनी बाइंग कर सकते हैं। और जिन लोगों ने पहले मेरी वीडियो को देख के और 3.5 से लेके 3.6 के रेंज में अपनी बाइंग करी है, वो लोग चाहें तो अपना 20% या 30% प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। हालांकि मैंने आपको क्लियर करा है कि आपका जो हायर लेवल का टारगेट है वो 30 डॉलर से लेके 40 डॉलर का है, जो कि सेफर साइड में होगा। पोटेंशियल इससे ज़्यादा टारगेट अचीव करने का भी है, पर हमेशा आपने सेफर साइड का टारगेट लेके चलना है। अभी नियर में अच्छी वॉल्यूम आ रही है क्योंकि इंटरेस्ट रेट का कट ऑफ हुआ है, तो आप यहाँ कंफर्मेशन जोन का वेट करें और कंफर्मेशन जोन है जिस रेजिस्टेंस का हम ब्रेकआउट दे रहे हैं उसी के ऊपर एज ए सपोर्ट होल्ड हो, तब आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा कि मार्केट में अच्छी रिकवरी होने वाली है। फिलहाल क्या है, अभी अगर आप चाहें तो करेक्शन के बाद जब हम ट्रेंड लाइन के ऊपर जाके होल्ड होंगे तो आप अपनी बाइंग कर सकते हैं। बाकी अभी हम धीरे धीरे अप ट्रेंड में मूव हो रहे हैं, मार्केट में आपको रिकवरी देखने को मिलेगी। तो होपफुली आपको नियर का डेली टाइम इंटरवल अच्छे से समझ आ गया होगा। अब अगर इसके साथ इसके हम वीकली टाइम इंटरवल की बात करें तो देखिए वीकली के अकॉर्डिंग हमारी सितंबर 2023 में बाइंग हुई थी और जोन था 0.99 का। उसके बाद से मैंने आपको बताया था कि अब आपको मार्केट में रिकवरी देखने को मिलेगी, तो कंटिन्यूसली रिकवरी हो रही है। हमारे ईएमएस में बुलिश क्रॉसओवर हुआ था, जिसके थ्रू मैंने आपको बताया था कि अब जो आपको टारगेट मिलेगा सिक्स डॉलर का मिलेगा, नाइन डॉलर का मिलेगा। तो हमने इन सब टारगेट को अचीव करा और उसके बाद से आपको करेक्शन और डाउनफॉल देखने को मिलता है। तो देखिए अभी क्या है, नियर का जो प्राइस है वो अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस के ऊपर होल्ड हो रहा है, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे आपकी बाइंग होगी, क्योंकि यहाँ से चांसेस हैं कि मार्केट में आपको ट्रेंड का रिवर्सल देखने को मिले। क्योंकि अगर आप यहाँ फॉलिंग चैनल मार्क करके देखेंगे तो सिमिलर ऐसा ही पैटर्न फॉर्म होता है फॉलिंग का भी, और अपने रेजिस्टेंस का ही हम ब्रेकआउट देते हैं अच्छी रिकवरी के लिए, जैसे मैंने आपको सिनेरियो बताया डेली के अकॉर्डिंग। तो अगर हम यहाँ कंफर्मेशन देते हैं ना अपने ट्रेंड लाइन के ऊपर होल्ड होके, तो एज इट इज आपको वीकली के अकॉर्डिंग ही सेम सिनेरियो मिलेगा और अच्छी रिकवरी हो सकती है। बाकी देखिए अगर सडनली मार्केट में डाउनफॉल आता है, करेक्शन आता है, नियर आपको मिलता है चार डॉलर के नीचे, तो बेस्ट बाइंग जोन होगा नियर के लिए।
अगर आप चार डॉलर के रेंज में बाय करेंगे तो ईजिली आपको फोर एक्स से लेके फाइव एक्स का सेफर साइड में रिटर्न मिलेगा, जो कि रिटर्न आपको मिड रेंज में मिल सकता है। पोटेंशियल अच्छा है और ये सिमिलर है सोलाना जैसे ही, तो लॉन्ग टर्म में ये आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो होपफुली आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपने हाई प्राइस में बाय करा है, स्टक हो गया है, फंड नहीं है डीसीए के लिए, तो आप नॉर्मली अपने ट्रेड को लॉन्ग टर्म में छोड़ें। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट का मतलब क्या होता है, जैसे 2022 में बिटकॉइन का प्राइस 15,500 के जोन तक चले गया था और उसके बाद से रिकवरी करके और इसने अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक कर दिया, तो सिमिलर मूवमेंट सोलाना ने भी दिया है और ऐसा ही मूवमेंट आपको नियर में भी देखने को मिल सकता है। तो आपको वरी करने की जरूरत नहीं है, मैंने आपको सिनेरियो समझा दिया है। अगर आपका फिर भी कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। होप आपको ये अपडेट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपके नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।